स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन। और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को आपके political science के एग्जाम के लिए कुछ टिप्स देने वाला हूं, जैसे कि आपको किस तरीके से अपना आंसर प्रेजेंट करना चाहिए जिससे कि आप एक टॉपर की तरह लिख पाएं और आप अपने एग्जाम में 40 में से 40 ला पाएं। प्लस मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मैंने अपने टाइम पे, मैंने 2019 में अपनी 12th की थी, तो मैंने किस तरीके से political science का जो सब्जेक्ट होता है उसमें 100 में से 94 लिए थे, क्योंकि उस टाइम पे टर्म वाइज सिस्टम नहीं होता था, एनुअल एग्जाम था। तो ये 94 लाने के लिए मैंने किन किन चीज़ों को फॉलो किया था ये मैं आपको बताऊंगा। और CBSE की वेबसाइट से हमने एक टॉपर की आंसर शीट डाउनलोड की है जिसमें पूरा आपको प्रॉपर एक पूरा मैं फॉर्मेट दिखाऊंगा कि एक टॉपर जब लिखता है तो वो क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखता है, ठीक है। तो आंसर लिखने का सही तरीका भी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा, तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आगे बढ़ते हैं, आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं, मेरा यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। और अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना चाहते हैं तो class 12 ESP new group search मार के आप टेलीग्राम से भी ज्वाइन हो सकते हैं। और नोट्स की अगर बात करें तो हमारे वेबसाइट पे आप सभी को सभी सब्जेक्ट्स के, जो भी आपके आर्ट्स के सब्जेक्ट्स हैं, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स मिल जाते हैं। www.eklavyastudypoint.com हमारी वेबसाइट है। आपके लिए एक जानकारी और है, हमने आपके लिए जो है हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए सारे ही सेकंड टर्म के जो चैप्टर हैं बहुत ही अच्छे से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर किए हैं। सत्येंद्र सर ने ये सारी वीडियोस बनाई हैं जो कि आपको political science पढ़ाते हैं और काफी अच्छे से एक एक उस क्वेश्चन को कवर किया है जो कि आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं। तो मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आप इन सभी वीडियोस को जाके जरूर देखें, इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, तो आप डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कर लेना, ठीक है। और आपको बता दूं कि जल्दी ही आपको वन शॉट वीडियोस भी प्रोवाइड करवाई जाएंगी, तो आप उन वीडियोस का वेट करिएगा। तो आगे बढ़ते हैं, आपको बता दूं कि ये सारी वीडियोस जो है सेकंड टर्म वाली आप जरूर देख लेना। तो सबसे पहले जिस चीज का आपको ध्यान रखना है कि जब आपका लॉन्ग क्वेश्चन राइटिंग का जो क्वेश्चन आता है, ठीक है, जिसमें आपको लॉन्ग क्वेश्चन करना होता है, मैं यहाँ पे वेरी शॉर्ट का यहाँ पे मैं बिल्कुल भी मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन जब भी आप political science के अंदर लिखते हैं तो आपको जो उसकी स्टार्टिंग करनी होती है वो इंट्रोडक्शन के साथ करनी होती है, या उसको आप भूमिका भी कह सकते हो। भूमिका के अंदर 2 से 3 लाइनें आपको लिखनी होती हैं, आपको उस आंसर के बारे में थोड़ा सा शॉर्ट इंट्रोडक्शन देना होता है कि आप किस बारे में बताने वाले हो। उसके बाद आप अपना आंसर लिखना शुरू करोगे। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन होगा कि आप अपना आंसर पॉइंट में लिखें या फिर हेडिंग में लिखें, तो ये डाउट भी आपका इस वीडियो से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। लास्ट में जब आपका आंसर खत्म हो जाता है तो आप ये कंक्लूजन जरूर लिखें, ठीक है, या इसको हम हिंदी में निष्कर्ष कहते हैं। तो कंक्लूजन लिखने से और इंट्रोडक्शन लिखने से आपका आंसर पूरी तरीके से फ्रेम हो जाता है और जो भी आपके आंसर को चेक कर रहे होंगे वो आपको पूरे मार्क्स जरूर देंगे अगर आपने अच्छे खासे पॉइंट अपने आंसर में लिखे हैं। ओके, तो ये हो गया यहाँ पे हमें किस तरीके से अपने आंसर्स को फ्रेम करना है। अब बात करते हैं कि एक टॉपर कैसे लिखता है, या आप ये भी देख सकते हो कि मैंने भी कुछ इसी तरीके से लिखा था।
तो सबसे पहले आपको बता दूं कि ये इंग्लिश मीडियम में लिखा हुआ है, पर तरीका तो हिंदी मीडियम के लिए भी यही रहेगा और मैं हिंदी मीडियम वाले भी आगे मैं आपको दिखाऊंगा तरीका, ठीक है, कैसे हो सकता है। तो अगर आपका वेरी शॉर्ट लिखने को आ रहा है तो या तो आप टू the point लिख सकते हो जो आपसे पूछा गया है, ठीक है, डायरेक्ट बातों को ना घुमाते हुए, या फिर आप जो है मतलब थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन भी करके लिख सकते हो अपने आंसर को, जैसे कि इस टॉपर ने लिखा हुआ है वेरी शॉर्ट आंसर को अपने, ठीक है, ज्यादा एक्सप्लेन नहीं किया, दो दो लाइनों में एक्सप्लेन करके जितना पूछा गया है, जितने नंबर का क्वेश्चन है उसी हिसाब से आपको उसको डील करना है, ना कि आप पूरी रामकथा लिखने बैठ जाइए या बहुत ज्यादा डिटेल में आपको नहीं लिखना, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और आपको दिखा दूं कि अगर कुछ ऐसा है जिसमें आपको ज्यादा लिखना है तो आप क्या कर सकते हो कि पॉइंट बना सकते हो, ठीक है। पॉइंट बना के आप मेन मेन वर्ड्स को अंडरलाइन कर दो, जैसे कि इस टॉपर ने किया हुआ है, ठीक है। इस सभी शीट्स का क्रेडिट सीबीएसई को ही जाता है क्योंकि हमें उनकी वेबसाइट से ये सारी शीट्स मिल गई हैं, ठीक है। तो जो आपको भी काफी ज्यादा मदद मिल रही है इससे। सो आप आगे अगर आप देखोगे तो जो भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे वर्ड्स हैं उसको अंडरलाइन किया गया है, ठीक है। इसी तरीके से आप भी अंडरलाइन जरूर करना, लेकिन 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 आप साथ के साथ अंडरलाइन मत करना, पहले आप अपना पेपर खत्म कर लेना। अगर 5 से 10 मिनट आप अगर अपने बचा लेते हो तो ही ये अंडरलाइन वाला काम करना। ऐसा ना हो कि आप हर एक लाइन को लिखो और अंडरलाइन करने बैठो तो आपका टाइम वेस्ट हो जाए, ठीक है। मैं नहीं चाहता कि आपका टाइम वेस्ट हो, क्योंकि पहले पेपर 3 घंटे का होता था, अब आपका टाइम कम है, ठीक है, सेकंड टर्म के अंदर। आगे देखते हैं तो ये पॉइंट वाला जो है आप इस तरीके से लेके चल सकते हो, जैसे कि ये इसने इंट्रोडक्शन लिखा है, ये भूमिका है हमारी, ठीक है, 3 लाइनें लिख दी भूमिका की, फिर उसके बाद यहाँ पे पॉइंट्स बनाना स्टार्ट हो गया। अब यहाँ पे गलती क्या है, यहाँ पे मैं एक गलती पकड़ सकता हूँ कि ये ए जो है, यहाँ अगर आप नंबरिंग में 1 लिखते हो तो ये इस लाइन के राइट साइड में लिखा करो, अंदर ना कि बाहर। इसमें आपको कहीं भी कुछ भी अंदर मतलब ये पॉइंट नहीं आना चाहिए आपका, यहाँ सिर्फ क्वेश्चन नंबर आता है आपका, ठीक है। जो आपके अंदर के पॉइंट है वो इस लाइन के राइट साइड में अंदर आने चाहिए, ठीक है। तो जो मेन मेन आपके अगर आप यहाँ पे देखोगे जो वर्ड्स हैं उनको आप अंडरलाइन कर सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम, जो आपका और ज्यादा लॉन्ग क्वेश्चन अगर कोई है तो उसमें आप पहले ये छोटा सा ऐसा डायग्राम सा बना के दिखा सकते हो, ठीक है, जिसमें आप जो जो पॉइंट अंदर एक्सप्लेन करने वाले हो, ठीक है। इस तरीके से फिर आप इसकी हेडिंग बना दो, जैसे कि पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस, ठीक है, कि राजनीतिक परिणाम क्या होते हैं। सो फिर उसके बाद आप उसको एक्सप्लेन करना स्टार्ट कर सकते हो। तो ये भी एक अच्छा तरीका है क्योंकि आप जो भी देख रहे हो ये सभी टॉपर के आंसर्स हैं। फिर आगे आप देख सकते हो कि आप हेडिंग बना के इस तरीके से लिख सकते हो, ये बॉक्स बनाना जरूरी नहीं है जो बाहर से बना रखा है, ठीक है। इसमें सीधी हेडिंग लिख के आप सिंपल उसको अंडरलाइन करके उसके बारे में बता सकते हो, मेन मेन वर्ड्स को अंडरलाइन कर सकते हो। तो जैसा कि आप देख रहे हो कि आप पॉइंट्स में लिखोगे तो भी आप टॉपर बन सकते हो, आप अंडरलाइन कर देना बस, और अगर आप हेडिंग्स में लिखते हो तो भी टॉपर बन सकते हो। अगर हेडिंग याद है तो बहुत अच्छी बात है, हेडिंग याद नहीं आ रही उस टाइम पे तो सीधा अपना पॉइंट लिखिए और उसको अंडरलाइन करते चलिए। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये हेडिंग्स में लिखा हुआ है यहाँ पे, तो इस बच्चे को हेडिंग याद होगी। अगर आपको हेडिंग नहीं याद होती तो आप उसको पॉइंट्स में भी लिख सकते हो अंडरलाइन करके। और जब आपका आंसर खत्म हो जाए तो एक चीज जरूर कर दें, ये आप इसको लाइन से बिल्कुल यहाँ पे ऐसे दिखा दें कि ये आंसर यहाँ खत्म है, सीधी लाइन खींचो और फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन लिखना अपना स्टार्ट करो।
सो इस तरीके से है। और पॉइंट में अगर आप लिख रहे हो तो देख सकते हो कि 3 से 4 लाइन, 4.5 लाइन इनफ है, ज़्यादा मत भरना एक पॉइंट के अंदर। और उसमें मेन मेन वर्ड्स को अंडरलाइन कर देना, जैसे यहाँ पे किया हुआ है। अंडरलाइन करने से क्या होता है ना, आपके कीवर्ड्स जो होते हैं, मतलब जो होते हैं वो आपके आंसर में वो दिख जाते हैं अलग से, जो भी एग्जामिनर होता है जो चेक कर रहा होता है, ठीक है। सो क्या होता है कि उनके पास जो आंसर की होती है उससे वो आपके कीवर्ड्स मैच हो जाते हैं अगर, तो आपको full marks मिल जाते हैं बिना अंदर पूरा पढ़े ही, ठीक है, अगर आप अंडरलाइन करके अलग से हाईलाइट करते हो। हिंदी की बात करें तो यही चीज हिंदी में भी फॉलो होती है कि आप पॉइंट्स में लिख सकते हो, ठीक है। पहला पॉइंट बना के 3 से 4 लाइन लिख के अब उसमें आप क्या करते हो, अंडरलाइन कर सकते हो, विदेशी कंपनियों का निवेश, ठीक है, और बहुराष्ट्रीय कंपनियां, इसको अंडरलाइन कर सकते हो, पसंद नापसंद करने का दायरा, जो भी आपको वर्ड लग रहा है कि इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है, उच्च कोटि की स्वास्थ्य संबंधी सेवाएं, इनको आप अंडरलाइन करके दिखा सकते हो। ये तो आप पॉइंट वाले मतलब उसमें लिख सकते हो इस तरीके से, और ऐसे भी लिख सकते हैं, मतलब ये भी पॉइंट वाला ही तरीका है, इसमें आप थोड़ा सा ज्यादा लिख सकते हो, ठीक है। और जैसे कि ये वामपंथी, इसको आप अंडरलाइन कर सकते हो, गरीबों की स्थिति बदतर, इसको अंडरलाइन कर सकते हो, राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक, इसको अंडरलाइन कर सकते हो। सो जो भी आपको लगता है कि अगर कोई चीज इंपॉर्टेंट है उसको आप अंडरलाइन कर सकते हो, ठीक है। ये पॉइंट वाला तरीका है। और इसके अलावा मैंने आपको बता दिया है कि आप जो है हेडिंग भी बना के लिख सकते हो, जैसे कि वैश्वीकरण ने भारत को कैसे प्रभावित किया, ठीक है। तो इसमें भी आप एक मतलब हेडिंग बना के, जैसे मैंने आपको अंदर आंसर शीट दिखाई थी इस बच्चे की कि इसने कैसे हेडिंग्स बना रखे, शरणार्थियों की समस्या, रिफ्यूजी प्रॉब्लम, तो शरणार्थी समस्या लिख के उसको अंडरलाइन कर देना और एक्सप्लेन कर देना। तो ये हेडिंग वाला तरीका भी बेस्ट माना जाता है, पॉइंट्स वाला तरीका भी बेस्ट माना जाता है। और आपको बताना चाहूंगा वन शॉट वीडियोस का आप वेट करिएगा। मैंने भी कुछ इसी तरीके से अपना political science का पेपर अटेम्प्ट किया था, जिसके कारण 94 मार्क्स में स्कोर कर पाया, ठीक है। इन्हीं बातों को मैंने ध्यान में रखते हुए मैंने अपने आंसर्स लिखे थे, भूमिका, निष्कर्ष, और ये सारी चीज़ें हम पहले से ही अपने चैनल पे बताते आ रहे हैं। तो अगर आप हमारे वीडियो को लगातार फॉलो करते हो तो आप भी टॉपर जरूर बनने वाले हो, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, वीडियो को लाइक करके अपना प्यार जरूर दें वीडियो पे, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को आपको शेयर कर देना है। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।